विनोद मिश्र जी हैं, उन्हीं से हम चर्चा की, चर्चा को विस्तार देते हैं इस चर्चा को। विनोद जी, जैसा कि हमने देखा था कि असम में भी इस तरह का मामला आया था, असम की एक महिला नेता ने यह आरोप लगाया था। अब Kerala से यह विस्फोट हुआ है। क्या ये विस्फोट जो है ये इतना बड़ा विस्फोट है कि घंटा भी नहीं लगने दिया, एक घंटा भी नहीं लगने दिया और बाहर फेंक दिया कांग्रेस ने महिला नेता को, वरिष्ठ महिला नेता को।
लाल जी, अगर मैं आपकी ही रिपोर्ट से आऊं तो सबसे इम्पोर्टेंट जो है ये चीज़ सुनने का कि अभी मैंने देखा कि सुप्रिया श्रीनेत जो अपना बयान दे रही थी इस पे, उस पर उन्होंने कहा कि कांग्रेस को ये ये बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कांग्रेस में सबसे साहसी महिला का नाम उन्होंने इंदिरा जी का लिया, बाद में सोनिया जी का लिया और इसके बाद प्रियंका जी का लिया।
जी, हम्म। हम्म।
तो कांग्रेस के ये तीन महिला का नाम लेके वो सारी महिलाएं जो कांग्रेस में कार्यकर्ता हैं या छोटे पद पे या बड़े पद पे हैं, उनके लिए वो महिलाओं का उसमें योगदान कुछ भी नहीं है।
हम्म।
अगर सीमा रोजबेल जो अपनी ज़िंदगी के कम से कम 20 से 25 साल कांग्रेस को दिया है और उसने जब ये चर्चा हेमा कमेटी की रिपोर्ट पे हो रही थी तो उस संदर्भ में उन्होंने कहा कि ये कास्टिंग कॉच का मामला तो पार्टी के, हमारी पार्टी में भी एक परंपरा बन गई है, पार्टी को कायदे से कांग्रेस पार्टी को इसकी जांच करनी चाहिए।
जी, हम्म। हम्म। हम्म।
और हुआ उल्टा कि उनके इस टेलीविजन पे इंटरव्यू देने के साथ ही उनको आनन फानन में प्राथमिक सदस्यता से भी बेदखल कर दिया गया।
बिल्कुल।
मतलब उनका उसके एक बयान पे कि ये कास्टिंग कॉच के बारे में उन्होंने कहा तो कांग्रेस पार्टी को सीरियसली इसकी जांच करनी चाहिए, या उसमें बयान आता कि हमने इसको एक बड़ा आरोप मानते हैं और इसकी हम जांच के लिए कमेटी बनाते हैं। तो क्या कांग्रेस पार्टी के लिए शीर्ष नेतृत्व में सिर्फ ये तीन चेहरे हैं, बाकी महिलाओं का उनके लिए कोई योगदान नहीं है या बाकी महिलाओं के लिए उनके लिए कोई मतलब नहीं है? जो आप असम की बात कर रही थी, ऐसे कई प्रवक्ताओं को हमने इस दौर में देखा है जो रोते हुए वहां से कांग्रेस पार्टी को छोड़ा है कि इस पार्टी में कोई सम्मान नहीं है।
हम्म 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 जी। हम्म।
तो महिलाओं को लेके आचरण जो है, अगर आप पार्टी के अंदर और पार्टी के नेता अगर महिलाओं के लिए अपने आचरण को नहीं दिखाएंगे तो शायद उनका नैतिक हक नहीं बनता।
हम्म।
जब वो कहेंगे कि बेटी हूँ, बेटी लड़, लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, तो शायद उनका कोई एक नैतिक हक नहीं बन पड़ता है।
ठीक है, ठीक है, ठीक, ठीक है। विजय जी, विजय जी, आज इतने सालों बाद अब नैना साहनी की बात नहीं करूंगा, ठीक है, नैना साहनी की बात को छोड़ देते हैं। आज बात कर रहा हूं कि प्रियंका गांधी जी ने जिस लड़की के बारे में।